दोस्तो ये वीडियो देखने के बाद आपको होगे येस आज कुछ नया सीख लिया जी हाँ दोस्तो चलिए मैं बता देता हूं नया क्या है आप कंप्पिटर पे स्क्रीन शॉट कैसे लेते हो दरसल कीबोर की उपर एक प्रिंट स्क्रीन बटन है वो दबा के लेते होंगे य लेकिन ये ट्राइडिश्टम बैथाड़ है ये ओल्ड में थाड़ हम कुछ नया करेंगे जियां अगर हमारे स्क्रीन शॉट के अंदर हम ऐरो से कोई पॉइंट हैलाइड करना चाते हैं हम रेटांGल से कोई टेकनलोजी चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूँ, सीधी बात नो वक्वास चलिए शुरू करते हैं ये वीडियो खास, लेट्स बिगिन, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, मैं आपको बताओ कि आप अगर ने मेमान हो में चैनल पे और पहली बार आया है हो तो ज़रा सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके जाना और बेल आइकों पे भी क्लिक करना, इससे होगा क्या, मेरे उडियो की नूटिफिक्शन आपको टाइम पे मिलेगी और आप कम्पीटर में स्मार्ट बनोगे, जी हाँ, बल्कुल स्मार्ट बनोगे, चलिए बढ़ते आज की विडियो के बनोगे, तो दूस्तों डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, जिसमें मैंने ब्लॉग लिका है, और सबसे पहले बताओ, यह गूगल क्रोम में इस्टाल हो रहा है, लेकिन आप इससे डेश्टॉप पई स्क्रिंशोट ले सकते हैं, कोई भी एप्लिकेशन उस screenshot के अंदर add कर सकते हैं और वो भी बिल्कुल free में जिहां यह extension free है तो कैसे install करना है यह simple है बस आपको यहाँ पे जैसी link पे click करने के बाद यह आजाएगा आपको add to chrome करना है यह chrome browser के लिए add extension करते हैं जैसी add extension होगा यहाँ पे turn on synchronization option पे click कीजिएगा और यहाँ पे email करके आप login कर सकते हैं फिलार मैं login नहीं करूँगा login नहीं किया तो भी चलेगा क्योंकि यहाँ पे आपको screenshot यहाँ पे दिखाए देरा awesome screenshot screen video recorder इसमें video भी record होता है screenshot भी आता है अब मैं detail में बता देता हूँ इस पे जब क्लिक करोगे तो आपको कुछ चीज़े यहाँ पे देखनी मिलेगी तो अब हम इसे detail में जानते हैं मैं एक नया tab open करता हूँ उस नया tab में कुछ भी open कीजिएगा तो नया tab में यहाँ पे मैंने information search कि सचीं टेंडिलकर और सचीं टेंडिलकर की information का screenshot में लेना चाहता हूँ लेकिन मैं यहाँ पे scroll करूंगा तो आपको दिखाए दे रहे बहुत बड़ा page है और यह पूरे page का मैं screenshot लेना चाहता हूँ अगर आप print screen button दबाएंगे तो इतना ही screenshot आएगा और आप इस page को save as करेंगे मतलब save as PDF करेंगे तो पूरा आजाएगा PDF format में लेकिन मुझे screenshot image format में चाहिए तो मैं यहाँ पे जाओंगा मैं आपको दिखा देता हूँ अब यहाँ पे right corner में आपको दिखाए दे रहा है एक screenshot एक चोटा सा camera icon है उसकी पर आपको click करना है जैसे आप click करोगे यहाँ पे कुछ options आपको मिल रहे है इस options में से सबसे पहला option मैं यहाँ पे बताऊंगा आपको capture entire page यह important है यह देखना है कि यह पूरा page capture कर रहा है कि नहीं कर रहा है चलिए मैं इसकी पर click कर देता हूँ यहाँ पे यह process हो रहा है और पूरे page का screenshot उसने ले लिया है awesome screenshot ओ हो awesome देखिए आप यहाँ पे पूरे screenshot आ चुका है अब यहाँ पे यह बढ़ने के बाद आप इसे done करके download कर सकते हैं लेकिन इतना ही नहीं जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में आपको बताया था यहाँ पे बहुत सारे points आपको दिखाए दे रहे हैं हाँ यह points में कुछ paid है जो कि paid में ही चलेंगे या नहीं paid version आपको खरीदना पड़ेगा लेकिन बहुत सारे free है जैसे कि मैंने इंट्रो पार्ट में दिखाया था आपको तो यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखाए दे रहे है image की size आप adjust कर सकते हैं यहाँ पे image की size दिखाए दे रहे है 1920 by height तो उसकी ज़्यादा है क्योंकि ज़्यादा pages से यहाँ पे आप जैसे नीचे scroll करके देखेंगे तो आप यहाँ से image की size कम ज़्यादा कर सकते हैं यहाँ पे crop भी कर सकते हैं जितना ची उतना ही particular crop आप रख सकते हैं crop तो जनरली आपको पताए रहेगा जिसे click करेंगे and drag करेंगे तो उतना ही रहेगा फिलाल मैं यह crop नहीं करना चाहता हूँ तो मैं cancel कर देता हूँ यहाँ पे है यह pain highlighter आप इससे कोई point को यह point है तो इसे मैं highlight करना चाहता हूँ ऐसा कुछ भी आप ऐसा draw कर सकते हैं मेरा pain पे अच्छा command नहीं इसलिए ऐसा draw हो गया बट अगर अच्छा command आपका pain पे नहीं है तो rectangle ले लो rectangle से आप इस point को इस तरह से highlight कर सकते हैं वाव interesting है ना undo करने के लिए आप यहाँ पे screen control z press कर सकते हैं मैंने undo कर दिया है control z press करके और यहाँ पे मैं आपको बताओ कि और भी tools में जैसे rectangle की जगा circle भी है आप circle से कोई point वगरा highlight करना चाहते हैं settings यह रहा ellipse और circle इस तरह से draw कर सकते हैं अच्छा आपने draw किया और आपको लगा किया मूँ करना है तो उसके आपर border पर mouse pointer लेकिया हो you can move it आपको जहां पे चाहिए वहां पर रख सकते हैं वाव interesting है ना इसके size भी आप बड़ा सकते हैं यह भी interesting है यह कापी सारी चीज़े यहां पर available है आप इस highlighter को इस तरह से रख सकते हैं आगे आती है arrow की बारी arrow look at here arrow now I want to draw the arrow like this अभी इसकी size भी बहुत ज़्यादा आ रही है outline size और arrow size अगर कम करना है तो यहां पर 8x की जगह 2x ले लो देखिए arrow कैसे आ रहा है वाव interesting है ना आप कोई भी points को ऐसा highlight करना चाहते हैं तो arrow की मदद से आप कर सकते हैं easily आप draw कर सकते हैं यह आपको यहां पर clearly दिखाई दे रहा है यहां पर अलग-अलग arrow है मैंने आपको बस एक arrow दिखा है आप दूसरा arrow भी लेकर try कर सकते हैं इस तरह से arrow draw की आप बीच में point आते हैं and you can make it curve जैसे point mouse pointer लेके जाएंगे आप इस arrow को इस तरह से कव करके कुछ भी ऐसा अलग-अलग shape दे सकते हैं और आगे है दोस्तों text यह जो है इसके click किजिएगा अब देखिएगा text लेने के बाद यहां पर आप कई भी टेक्स्टों कर सकते हैं जैसे यहां पर मुझे आड़ करना ह सचीन in 2016 ऐसा कुछ भी है वहां पर तो आप टाइप कर सकते हैं सचीन in 2016 तो इस तरह से यहां पर text भी आप आड़ कर सकते हैं उसके आगे क्या है देखिए blur है blur options में suppose आप लगता है कि यहां पर जो images दिखाई दे रहे हैं top story में वो images सचीन की नहीं दिखानी है आपको you can hide them like इस तरह से select करके simple है आपको कुछ और चीज़ आइलेट करनी है जैसी कि wipe की information hide कर देनी है तो hide कर सकते है आप जो भी जानकर है आपको hide करनी है screenshot के अंदर बस is blur option से आप hide कर सकते हैं आगे कि कुछ options है जो कि paid है यहां पर तो यह भी आप click करेंगे तो आपको पे payment के लिए प इसके information दे दिए अब आगे क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ यहां पर बहुत सरी चीज़े color भी आप इसका change कर सकते है आप चाहते हो इस arrow का color तो यहां से बदल सकते है फिलाल मुझे नीच चाहिए तो मैं done करूंगा और अगर मुझे पूरा reset करना है तो यहां से मै reset कर सकता हूँ मतलब clear हो जाएगा पूरा पूरा फिलाल तो मुझे done करना है और screenshot को देखना है कि इसे मैं कैसे मेरे computer में ले लूँ तो जैसे मैं इसे done करूंगा यहां पर option आएगा आपको download as a image और PDF आप PDF में चाहते PDF में कीजिए download करना चाहते इमेज में तो यहां पर download कीजिए download और उसके बाद allow और उसके बाद सेव कर देना है download folder में यह desktop पर सेव कर देता हमें यहां पर सचिंटेंडू कर मैंने desktop पर सेव किया है now you can check it out इसको मैं क्लिक करूंगा और जैसे मैं क्लिक करूंगा यहां पर आपके screen पर यह screenshot आ चुका य क्योंकि मैंने आपको बता है यह मैंने पूरा screenshot लिया था I'll make the zoom you can check it out right now look at here इस तरह से screenshot यहां पर आ चुका है आप देख सकते screenshot में जो मैंने content add किये थे वह सब यहां पर दिखाई दे रहे हैं यह screenshot completely आ चुका है clear भी है वह इंट्रेस्टिंग है इसे आप पीडिया भी download कर स अंदर यहां पर camera capture में चले जाते हैं यहां पर awesome screenshot capture में आने के बाद आपको यहां पर एक options है capture selected area यानि की आपको crop करने की जरूरत नहीं पड़ेगी पहले से crop करके ले लो जैसे आपका snipping tool काम करता है आप उतना select करोगी उतना crop होगा लेकिन snipping tool में इतने सारे function नहीं रहेत सकते हैं और done करना है finally and then you'll get it and download and PDF convert करना है और दूसरा आगे देखते हैं इसमें और कौन से options है यह तो मैंने बता दिया उसके बाद अगर आप चाहते desktop capture करना तो desktop भी यहां पर capture कर सकते हैं आपका कोई application चालू है suppose मैं desktop पे एक application भी यहां पर open करके रख देता हूं notepad application open कर करके रख देता हूं okay तो नोट पैड़े में मैंने कुछ भी लिख दिया hello whatever and now I'm going to take this one capture desktop capture desktop करने के बाद आपके सामने एक file of box आ रहा है जिसके अंदर आपको दिखाए दे रहा है यह entire screen आपका पूरा desktop आ जाएगा यहां पर और दूसरा एगा application window यानि कि जो जो application चालू एक तो recording चालू है जो अभी आपको दिखाए दे रहा है इसकी वैसे record हो रहा है इसलिए दिख रहा है दूसरा यह हमारा जो पूरा ब्राउजर है और यहां पर आ रहा है application window यानि कि आप notepad को भी यहां पर screenshot ले सकते आगे शेयर पर जाना है लेकिन आप desktop का चाहते तो यह entire screen लीजिए और यह यहां पर सब minimize करके आपको desktop मिल जाएगा minimize कीजिए अभी आपको desktop मिल रहा है desktop की उपर यह जो दिख रहा है यह screenshot में नहीं आएगा don't worry about it बस यहां पर इसको select करना है सेलेक करने के बाद यहां पर share बटन पर क्लिक करना है जैसे आप share करोगे screenshot capture हो चुका है अब आपको मिलेगा कहा पर देखने के लिए आपको जाना पड़ेगा chrome browser में और यहां पर यह आ चुका है right now you can make it crop अगर आपको चाहिए तो इतने icon चाहिए थे इतने icon का आपको crop करन है वो कर सकते तो इस तरह से आप वहां से desktop भी यह कर सकते हैं डाउनलोड कीजिए जो भी है अब आपको यहां पर आगी का option मैं आपको बताओं जिसमें select local image है मतला आपके desktop पे कोई image है उसका screenshot आप लेना चाहते है तो वह image आप यहां पर drag and drop कर सकते हैं कैसे चलिए देखते मैंने ले लिए वो कर रहा है और इसे हमें यहां पर कुछ highlight करना है या फिर blur करना है यू can make it इसका चेहरा में blur कर देना है वाव interesting तो आप इस तरह से कर सकते हैं इसे भी done कर सकते हैं और इसका भी done करने के पाद इसे भी आप download और PDF में convert कर सकते हैं तो बहुत सारी interesting चीज़ जो आपको करके देखनी चाहिए screenshot awesome screenshot के अंदर तो यह awesome screenshot की जानकरी मुझे लगा आपके साथ मैं share करूँ तो मैंने कर दी आपका काम है कि दूसरों के साथ भी share करें